Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बच्चों, हम CLASS 8 ENGLISH की वर्कशीट करने वाले हैं, वर्कशीट नंबर 2, जिस वर्कशीट के हिसाब से हमें आंट और, अ, क्रिकेट की पुरानी कहानी याद रखनी है कि एक क्रिकेट नाम का ग्रासहोपर था जो बहुत ही मस्ती से इधर उधर घूमता रहता था, कभी कोई काम ठीक से नहीं करता था। तो वहाँ पर आप उसकी देखेंगे कि आप उसी के हिसाब से बात करेंगे कि हार्ड वर्किंग कौन है आपके घर में। तो हार्ड वर्किंग है मान लीजिए आपकी मम्मा, मम्मा का नाम है मान लीजिए नेहा, और वो कौन है आपकी मॉम, तो वो आपको यहाँ पर लिखना है। एनर्जेटिक कौन है? एनर्जेटिक है मान लीजिए आपके पापा, जिनका नाम है मान लीजिए शिशिर, तो वो कौन है? फादर हैं। पंक्चुअल कौन है? पंक्चुअल है मान लीजिए आपके सिस्टर, जिनका नाम है रिति, जो कि पंक्चुअल है, और ये इनका रिलेशन आपको यहाँ लिखना है सिस्टर। और हेल्पफुल कौन है? तो हेल्पफुल है मान लीजिए आपके ब्रदर, और ब्रदर का नाम है मान लीजिए विवेक। ठीक है, अब आप आगे देखिएगा, says the ant to the cricket, ant कहती है क्रिकेट को कि I am your servant and friend, मैं आपकी दासी और दोस्त हूँ। But we ants never borrow, we ants never lend, नाम तो हम किसी से कुछ लेते हैं ना किसी को कुछ देते हैं। But tell me dear cricket, पर मुझे तुम बताओ dear cricket, did you lay nothing by when the weather was warm, क्या तुमने अपने पास कुछ नहीं रखा जब वेदर गर्म था? कोट the cricket, cricket ने कहा नहीं। स्टेंजा 4 क्या है? My heart was so light, मेरा दिल इतना साफ था कि मैं हल्का था कि मैं सारा दिन गाता रहता था। For all nature looked gay, you sang sir, कि पूरी नेचर में क्या आप सिर्फ गाते ही रहे? उन्होंने कहा हाँ। तो उन्होंने कहा गो then, आप जाएँ और डांस करें, सेज the aunt. Stanza 5 में है बेटा, thus ending he hastily lifted the wicket, उन्होंने अपने विकेट्स उठाए और वो चल दिए। And out of door turn the poor little cricket, और पुअर लिटिल क्रिकेट बाहर चला गया घर से। Folks call him this a fable, I will warrant it's true. Folks कहेंगे कि ऐसे ही आप बातें कर रहे हैं, बट मैं कह रहा हूँ कि सच है कि कुछ क्रिकेट्स के 4 लेग और कुछ के 2 होते हैं, यानी कुछ लोग बहुत लेजी होते हैं और कुछ लोग बहुत एक्टिव भी होते हैं। My heart was so light that I sing day and night, ये किसने बोला? तो ये क्रिकेट ने बोला। Did you lay nothing when the weather was warm, ant ने बोला। Go then and dance, ant ने बोला। अरेंज करना है आपको सीक्वेंस में बेटा, तो क्रिकेट सैंग फर्स्ट है, उसके बाद उसने रिक्वेस्ट किया फूड और शेल्टर के लिए, नंबर 2 पर आएगा। आंट ने पूछा कि तुमने कुछ स्टोर नहीं किया, नंबर 3 पे आएगा। उसके बाद एक सेकंड भाई दोस्तों, इसमें थोड़ा सा चेंज होगा। फर्स्ट के बाद सेकंड आएगा, he was starving, तो उसने मदद मांगी नंबर 3 पर। फिर नंबर 4 पर the ant asked the cricket if he had stored the food for winter, फिर क्रिकेट ने कहा नहीं, तो आंट ने उसे भेज दिया वापस कि मैं तुम्हारी मदद नहीं करूंगी। और लास्ट लाइन का क्या मतलब है कि some people are like the cricket, they are lazy and don't care about the future. तो बच्चों इसी के साथ ये वर्कशीट समाप्त हो गई। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, तो हमें सपोर्ट करते रहें। Thank you so much for watching the video.